गुड इवनिंग बच्चों, आज हम लोग करेंगे QUESTION 24 नंबर, जिसमें क्वेश्चन में एक लूप दी गई है, यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड हमको मालूम है और ये फील्ड जो है जेड एक्सिस में है, तो हम लिख लें कि फील्ड की वैल्यू हमारी दे रखी है फाइव, थ्री थाउजेंड गॉस। तो गॉस को चेंज कर लेंगे हम लोग टेस्ला पे, तो three thousand into ten power minus four tesla हो जाएगा, जिसको हम लिख सकते हैं 0.3 टेस्ला। करंट हमको दिया हुआ है 12 एम्पियर इस क्वेश्चन में, और एरिया हमको जो ये लूप है, हालांकि ये लूप थोड़ी सी रेक्टेंगल है, मैंने स्क्वायर बना दी है, थोड़ी सी ऊंची होनी चाहिए, ऐसे आप मान के चलें, थोड़ा ऊंचा होना चाहिए, ठीक है। तो एरिया हमारा दे रखा है यहाँ पर टेन इंटू फाइव, यानी कि दस, टेन सेंटीमीटर लंबा और फाइव सेंटीमीटर चौड़ा, दोनों सेंटीमीटर हैं, तो इसको माइनस फोर करके मीटर स्क्वायर बना लें, तो हो जाएगा fifty into ten power minus four, इसको लिख सकते हैं five into ten power minus three metre square. ठीक है बच्चों, ये सारी जानकारी हमने लिख ली। अब आपको देखिए क्वेश्चन बहुत अच्छा है, यहाँ पर देखिए एक्स एक्सिस, वाई एक्सिस और जेड एक्सिस। हमारी जो कॉयल रखी है या रेक्टेंगुलर जो लूप रखा है वो जेड और वाई एक्सिस के प्लेन पर रखा हुआ है। हमको हर केस में यहाँ कई केसेस दिए गए हैं A B C D E F, जिसमें हर केस में हमको टॉर्क बताना है, फोर्स बताना है और किस पोजीशन में स्टेबल इक्विलिब्रियम होगा और किस पोजीशन में अनस्टेबल इक्विलिब्रियम होगा। तो क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग करेंगे पार्ट ए, जिसमें कहा गया है कि एक लूप है और लूप जो है A B C D loop इसको मान सकते हैं रखा गया, तो इसका टॉर्क कितना लगेगा। देखिए ध्यान से समझें, ये यहाँ पर हम लोग पहले तो एरिया वेक्टर पता करना पड़ेगा, क्योंकि टॉर्क का फार्मूला जो होता है वो होता है बच्चों आई ए क्रॉस बी, क्योंकि टॉर्क हमारा क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है, तो हमको डायरेक्शन का बहुत इंपॉर्टेंट है यहाँ पर। तो एरिया का हम एरिया वेक्टर का डायरेक्शन कैसे देखेंगे ये आपको ध्यान देना है। यहाँ देखिए, जब भी कभी आपको एरिया निकालना है क्लोज लूप में, तो जो लूप है, लूप की जो करंट की डायरेक्शन है उस तरफ आप उंगलियों को कर दें, यानी देखिए ऐसे दिया गया है तो आप उंगलियों को ऐसे कर्ल कर दें। तो आपने क्या किया है, उंगलियों को उस डायरेक्शन में कर दिया है जिस तरफ करंट। तो ये जो हमारा जो ये थंब है वो थंब कहाँ जा रहा है बच्चों, ऊपर की तरफ, यानी कि ये ऊपर की तरफ, यानी ऊपर का मतलब देखिए थ्री डी पिक्चर है ये। तो ऊपर जब हम इसको इस प्लेन पे रखेंगे और इसको रखेंगे ऐसे करके, है ना, अगर ऐसे करके रखेंगे तो ये डायरेक्शन हमको जो देगा एरिया की वो एक्स एक्सेस की तरफ देगा।
अगर अब इसको आप देखें, थोड़ा सा मैं ऊपर कर देता हूँ इसको, ऐसे करेंगे जब तो ये जो अंगूठा है वो हमारी किस तरफ बताएगा, एक्स एक्सेस की तरफ। तो उंगलियों को जैसे ही आप कर्ल करेंगे तो हमें टॉर एरिया वेक्टर की डायरेक्शन मिल जाएगी। यानी एरिया हमको अगर आई यहाँ लिखें वैल्यू तो लिख लेंगे five into ten power minus three, और एरिया में जो एरिया हमको दिया है वो दिया है, सॉरी करंट हमको दिया था ट्वेल्व एम्पीयर, यहाँ मैंने गलत लिख दिया है, यहाँ से लिख लेता हूँ मैं। करंट हमारी कितनी है ट्वेल्व, ब्रैकेट लगाया, एरिया हमको कितना दिया हुआ है five into ten power minus three, और एक्स एक्सेस की तरफ इसका एरिया वेक्टर है तो हम इसकी डायरेक्शन क्या लिख लेंगे, आई कैप। ध्यान रखें आई कैप लिखेंगे इसमें, ठीक है बच्चों। अच्छा अब देखिए दूसरा हमारा फील्ड क्या है, फील्ड तो हमको मालूम है जेड डायरेक्शन में, तो फील्ड हम क्या लिख लेंगे, फील्ड की डायरेक्शन हम लोग लिख लेंगे यहाँ पर, इसको छोटे ब्रैकेट में कर लेते हैं, गुणे फील्ड है हमारा 0.3, तो 0.3 और डायरेक्शन इसकी क्या हो गई, डायरेक्शन इसकी हो गई हमारी के, ठीक है, के डायरेक्शन हो गई, क्योंकि आई इधर होता है, जे इधर होगा वाई एक्सेस में, और जेड डायरेक्शन में के होगा, तो आई क्रॉस के। अब इसको ब्रैकेट क्लोज करते हैं। देखिए आई जे का समीकरण समझ लें, आई जे का समीकरण क्या होता है, देखिए आई जे के, अगर आई जे और के कहीं लिखा है तो इसको जो है कैसे समझेंगे कि इसमें क्या हम घुमाएं। देखिए आई को जब जे से मल्टीप्लाई करेंगे हम्म, तो आपको के मिलेगा, और के को आई से जब प्रोडक्ट करेंगे क्रॉस तो जे मिलेगा, और अगर उल्टा करेंगे तो माइनस साइन में आ जाएगा। जैसे अगर जे से आई का करेंगे तो हमें माइनस के मिलेगा, तो याद रखें आई का जे से करेंगे तो के मिलेगा, के के आई से करेंगे तो जे मिल जे मिलेगा, और आई का जे से करेंगे तो के मिलेगा, जे का के से करेंगे तो आई मिलेगा। तो इस तरह से हम अगर उल्टा चलेंगे तो माइनस साइन में आ जाएगा, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर क्या हुआ, ये मल्टीप्लाई करेंगे फाइव थ्री जा फिफ्टीन, वन पॉइंट फाइव, और उसको अगर मल्टीप्लाई कर लिया हमने तो आ जाएगा हमारा अल्टीमेट one point eight, one point eight आ जाएगा। अब आई को जब के से करते हैं, देखिए आई क्रॉस के है, यानी आई को जब के से करेंगे तो आएगा माइनस जे, क्योंकि हमने बताया ना आई को के से करेंगे तो माइनस जे आएगा, ठीक है। तो यहाँ क्या लिखेंगे, माइनस जे ऐसे। अब ये माइनस साइन बाहर ले लीजिए तो क्या आ जाएगा, minus one point eight J cap. और जे कैप देखिए आई इधर है, जे यहाँ है, हम्म, और के ऊपर की तरफ है, तो माइनस चूंकि आ रहा है तो ये क्या हो जाएगा, निगेटिव वाई डायरेक्शन में आ जाएगा, निगेटिव वाई डायरेक्शन, क्योंकि माइनस है तो इधर तो प्लस होगा, तो माइनस अगर, अगर आपका जे आ रहा है तो इसका मतलब नेगेटिव वाई डायरेक्शन हो गया, और ये न्यूटन मीटर के फॉर्म में इसको लिखा जाएगा। ठीक, यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अच्छा, अब देखिए सेम ये रेक्टेंगुलर कॉइल सेम देखिए ऐसी रखी हुई है, इसको भी अगर कर्ल करेंगे तो इसका भी जो है हमारे पास जो, अ, एरिया वेक्टर आएगा वो भी जो है एक्स एक्स की तरफ आएगा। तो सारा सब कुछ सेम रहेगा, इसमें कोई भी चेंज नहीं आएगा, बिल्कुल सेम रहेगा। इसमें भी डायरेक्शन वही आएगी टॉर्क की, तो इसका आंसर भी अगर आप देखिए सारा सब कुछ वही है तो इसका भी minus one point two eight J cap आएगा। अब सवाल उठता है कि इसमें दोनों में टॉर्क तो हमारा जो है आ गया, ठीक है, टॉर्क जीरो नहीं आया, टॉर्क हमारा आया आंसर, लेकिन फोर्स की वैल्यू भी बताना है। हम्म, दूसरे पार्ट में कहा ना फोर्स भी बताइए ईच केस में। तो देखिए ध्यान दीजिए, जब भी किसी क्लोज्ड लूप को फील्ड के परपेंडिकुलर रखा गया हो, जिसका एरिया वेक्टर फील्ड से 90 डिग्री का एंगल बना रहा हो, तो वहाँ पर जो नेट फोर्स है वो जीरो लगेगा। देखिए कैसे, मान लें कि एक लूप है, प्लेन में आप लूप ऐसे समझिए कि लूप ऐसा रखा हुआ है, इस तरह से लूप रखा हुआ है, और ये कहाँ रखा हुआ है, फील्ड के अंदर रखा हुआ है। फील्ड क्या है, परपेंडिकुलर, इसके प्लेन, चूंकि प्लेन ऐसा प्लेन मान लीजिए और ऊपर की तरफ फील्ड लग रहा है, तो अगर हम इसमें रूल लगाते हैं, कौन सा रूल, कि अगर देखिए ये part A B A B C D, अगर ये मान लें कि एक लूप है, तो ए बी जो है में करंट हमारी इस डायरेक्शन में, तो हमेशा क्या करते हैं हम लोग, करंट की जो है डायरेक्शन राइट हैंड हम रूल लगा रहे हैं, करंट की डायरेक्शन हमारी थंब बताएगा और फील्ड ऊपर की तरफ है, ठीक है, फील्ड ऊपर की तरफ है जेड, तो इस पर जो फोर्स लगेगा वो बाहर की तरफ लगेगा, यानी कि फोर्स कहाँ लगेगा बच्चों, बाहर की तरफ, ठीक है। अब चूंकि इस, इस वाले जोन में करंट हमारी डायरेक्शन उल्टी हो गई है ना, तो इसमें फोर्स बाहर की तरफ लग जाएगा। आपने खूब फोर्स निकाला होगा करंट कैरिंग कोई वायर में। अब इसमें देखिए करंट की डायरेक्शन ये है और फील्ड हमारी कहाँ है, ऊपर की तरफ। देखिए हमने ऊपर की तरफ, सॉरी, ऊपर की तरफ फील्ड कर दिया और यहाँ पे अंगूठा दिखा दिया करंट की डायरेक्शन। तो सी डी, सी बी वाले में क्या होगा, फोर्स इधर लग जाएगा। इसी का उल्टा ए बी में फोर्स, ए सी में फोर्स, यानी कि ये जो है फोर्स नेट जीरो होगा, ये इसको कैंसिल कर देगा। सेम लेंथ है, सेम इसकी भी लेंथ है, सेम फील्ड है, करंट की डायरेक्शन, करंट की स्ट्रेंथ भी वही है, तो ये इसको कैंसिल करेगा, ये इसको कैंसिल करेगा, लिहाजा जो है फोर्स नेट क्या आएगा, जीरो। और दोनों ही केस में जीरो फोर्स आएगा। तो एक यह याद रखें कि अगर कोई क्लोज लूप है और फील्ड पे 90 डिग्री पे रखा हुआ है, फील्ड की, उसका प्लेन और फील्ड की प्लेन से 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो उसमें लगले, लगने वाला नेट फोर्स जो है जीरो होगा, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई। अच्छा, अब ध्यान दें, ये तो हमारे क्वेश्चन हो गए ए और बी। अब क्वेश्चन जो पार्ट बचे हैं सी और डी, देखिए सी और डी में देखिए बच्चों, हमारे पास क्वेश्चन है सी। देखिए ये थोड़ा सा क्वेश्चन उसको देखना पड़ेगा क्या है सी। देखिए सी में हमको जो बताया गया है उसमें करंट देखिए फील्ड हम वही निकाल लें, फील्ड हमारे पास हमें मालूम ही थी कितनी थी, हम लिख लेते हैं एक बार 0.3 टेस्ला। और करंट की डायरेक्शन हमको करंट का मालूम था 12 एम्पियर है, हम्म, और एरिया जो है हम लोगों ने निकाला था five into ten power minus three, area five into ten power minus three metre square. ये सारी जानकारी हमने पहले लिखी हुई थी, वो हमारे पास है। तो टॉर्क देखिए, टॉर्क के लिए पहले हमको क्या करना पड़ेगा, एरिया ए क्रॉस बी, ठीक है, ए क्रॉस बी। देखिए यहाँ पर उंगलियों को अगर हम इस तरह दिखाते हैं, अगर उंगलियाँ ऐसे दिखाते हैं तो ये हमारा अंगूठा किस तरफ दिखाएगा, बाहर की तरफ, यानी कि अंगूठा जो है वो बाहर की तरफ दिखा रहा है सी पार्ट में। इसका मतलब एरिया हमारा क्या हुआ, ध्यान से समझें, एरिया हमारा क्या हो यहाँ पर होगा। तो एरिया हमारा देखिए, एरिया जो वेक्टर है, अगर यहाँ पर बात करते हैं एरिया वेक्टर की, तो ध्यान दें, तो एरिया जो वेक्टर होगा वो अगर आप इसको ऐसे करते हैं तो एरिया वेक्टर हमारा जो बनेगा वो उस डायरेक्शन बनेगा, यानी कि इस डायरेक्शन में बनेगा एरिया वेक्टर, यानी कि वाई के अपोजिट। और वाई के अपोजिट हम लोग क्या लिखेंगे, माइनस जे। तो करंट हमारी क्या हो गई, 12 एम्पियर, ठीक है। एरिया हम वेक्टर लिख लेते हैं, एरिया वेक्टर हो जाएगा five into ten power minus three और हो जाएगा माइनस जे, ठीक है बच्चों, माइनस जे। क्रॉस फील्ड की डायरेक्शन तो ऊपर की तरफ है, उसमें कोई सोचना नहीं है, 0.3 के, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बात समझें हमारी, जो जे और के है, जब इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो वो तो खैर आ जाएगा सिक्स, ये आ जाएगा माइनस वन एट्टी, माइनस से बाहर आ जाएगा वन एट्टी, है ना, माइनस वन एट्टी और टेन पावर माइनस फोर हो जाएगा माइनस थ्री, और यहाँ से बन जाएगा माइनस फोर। अब जे और के को अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमने आपको बताया था ना आई जे के, फिर से ध्यान दें उस पेज में था हमारा आई जे के, तो आई जे के में हमारा तालमेल था, तो जे और के, जे और के करेंगे तो क्या मिलेगा आई, ठीक है, जे और के करेंगे तो मिलेगा आई, तो वो भी पॉजिटिव में मिलेगा, कोई समस्या नहीं, यानी जो टॉर्क लगेगा वो इस डायरेक्शन में लगेगा इस पर, न्यूटन मीटर, ठीक है, ये बात समझ में आ गई होगी। अच्छा, अब इसमें देखिए टॉर्क तो हमारा जीरो है, टॉर्क जीरो नहीं है, नॉन जीरो है, लेकिन फोर्स जीरो है क्योंकि हमने आपको कॉन्सेप्ट बता ही दिया था, क्लोज लूप अगर फील्ड के अंदर रखा है, ठीक। अच्छा, ये हो गया। अब आते हैं हम लोग बात करते हैं देखिए ई वाले पार्ट में थोड़ा सा ये ध्यान रखना पड़ेगा कि ये जो y और x और z है, इस पर ये 30 डिग्री के एंगल पर रखा हुआ है, ये यहाँ ध्यान देना है 30 डिग्री। अगर हम इसको ये मान लें कि ये वाला जो है, चूँकि ये वाला तो आपका बनेगा माइनस जे प्लेन, ठीक है, और ये रखा हुआ है हमारा इस डायरेक्शन में, तो इसको अगर हम ये मान लें कि यहाँ पर आई, अगर इसको हम रिजॉल्व कर दें, देखिए 30 डिग्री पर है, अगर हम इसको देखें तो इसके और इसके बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, हम्म? इसके और इसके बीच में 90 डिग्री, यानी कि y और x के बीच में 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, ये 30 डिग्री। अगर ज्योमेट्री के हिसाब से अगर हम देखेंगे तो ये भी 30 डिग्री एंगल बनेगा अकॉर्डिंग टू ज्योमेट्री, ठीक है, ये पूरा 180 बनेगा। तो अगर ज्योमेट्री से अगर इसको हम सॉल्व करेंगे तो ये 30 डिग्री बनेगा। तो देखिए इसका एरिया वेक्टर हमारा क्या बनेगा, तो एरिया वेक्टर चूंकि एंगल पर है तो हमें इसे रिजॉल्व करना पड़ेगा। मान लीजिए ये हमारी आई एक्सेस है, यानी कि एक्स एक्सेस है, तो इसको हम मान लेते हैं आई कैप, ठीक है, आई कैप, और इसको हमने मान लिया है माइनस जे, क्योंकि ये है माइनस जे, और इसके बीच में कहीं आएगा एरिया, क्योंकि इसका एरिया कहीं इधर आएगा, हम्म, क्योंकि थोड़ा सा एंगल पर है ना, तो इसका एरिया एग्जैक्ट इस पोजीशन पर नहीं ना आकर के इस पोजीशन पर आएगा। तो हम क्या करें, इसको एरिया वेक्टर को हम रिजॉल्व कर लें, यानी कि एरिया को रिजॉल्व कर लें, क्योंकि ना तो ये एक्स में है ना ही ये पूरी तरह से जे में है, हम्म, तो एरिया को हम रिजॉल्व कर लेते हैं। तो देखिए एरिया को जब रिजॉल्व करेंगे और ये एंगल हमारा 30 डिग्री अगर मिल रहा है, हम्म, 30 डिग्री अगर बन रहा है, बल्कि मैं तो ये कहूँगा ये 90, बल्कि ये 30 मिलेगा आपको, ये वाला पार्ट 30 मिलेगा, हम्म, ये नहीं पूरा, ये 30 नहीं मिलेगा, जबकि ये 30 आपको मिलेगा, 30 डिग्री एंगल। तो 30 डिग्री के एंगल पर अगर हम देखेंगे तो आई के साथ 30 डिग्री एंगल है, नहीं आई के साथ 30 डिग्री एंगल है। हम्म? तो ज्योमेट्री से अगर हम देखेंगे तो ये बिल्कुल जो है, जो एंगल बन रहा है आई के साथ 30 डिग्री बनाएगा अकॉर्डिंग टू ज्योमेट्री, ये 30 डिग्री बना रहा है। तो यहाँ आई के साथ ये लूप जो एरिया होगा ये 30, तो इसका मतलब ये हुआ एक्स एक्सेस के साथ 30 डिग्री। तो इसको अगर हम ब्रेक करेंगे तो आपको मालूम है कि जब कोई चीज़ रिजॉल्व की जाती है तो जिसके साथ, जिस बेस के साथ एंगल होता है वो कॉस में आ जाता है, यानी कि एरिया इसके साथ क्या आ जाएगा कॉस में। तो हम क्या लिख सकते हैं, आई कॉस 30 एरिया के लिए, है ना, आई कॉस 30 और माइनस, चूंकि माइनस है इस डायरेक्शन में तो माइनस जे साइन 30।
I cos thirty minus J sine thirty, ये एरिया के टर्म में हम लिखेंगे, क्योंकि यहाँ चूँकि एंगल दिया है इसलिए यहाँ पर थोड़ा सा दिक्कत कर हो जाएगी। तो उसको सॉल्व करने के लिए हमने क्या किया कि एरिया वेक्टर को ही ब्रेक कर लिया, क्योंकि एरिया पूरी तरह से 90 डिग्री पे इधर नहीं आएगी, हम्म, थोड़ा सा ऐसे ब्रेक करेगी। तो अब एरिया देखिए यहाँ ब्रेक ऐसे इस तरह के एरिया आएगा, तो एक हमारा पार्ट एक्स से बना रहा है और एक बना रहा है जे से, तो इसका पार्ट हम ले लेंगे इस डायरेक्शन में और इसका पार्ट ले लेंगे इस डायरेक्शन में। तो हमको जो है इस तरह से यहाँ पर काम करना पड़ेगा। तो कैसे करेंगे, टॉर्क बराबर होता है आई ए क्रॉस बी, ये हमको मालूम है, ठीक है। तो उसी तरह से हम क्या कर लेंगे, आई हमारा कितना है ट्वेल्व, एरिया के लिए हमने लोगों ने लिया था five into ten power minus three, five into, इसको थोड़ा सा five into ten power minus three और I cos thirty minus J sine thirty, क्योंकि दोनों पार्ट लिखना पड़ेगा आई और जे, क्योंकि एरिया जो है पूरी तरह से हमारा 90 डिग्री पे नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया क्रॉस, ये पूरा पार्ट हमको ऐसे लिखना पड़ेगा, कई सारे ब्रैकेट लगे जा रहे हैं, इंटू बी, बी कितना है हमारा 0.3, वो हमारा के में है, कोई समस्या नहीं, ठीक है। अच्छा, अब देखिए यहाँ पर हम चलिए twelve five into ten power minus three और आई कॉस थर्टी को हम लिख सकते हैं, कॉस थर्टी की वैल्यू होती है root three by two, root three by two और आई यहाँ ना लिख करके यहाँ लिख दिया जाए। अच्छा, साइन थर्टी की वैल्यू वन बाई टू और जे, ठीक है, और क्रॉस पॉइंट थ्री के कैप, इतना पार्ट हमारा आ गया, ठीक है। अब सॉल्व ही करना है, बाकी और कुछ नहीं इसमें ऐसा है। तो अब देखिए इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये आ जाएगा, ये तो पार्ट हमारा one point eight ten power minus two हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे ये नंबर्स को। बाकी जो है ये रूट थ्री आई और के, देखिए आई और के का क्रॉस प्रोडक्ट होगा तो आई और के जब क्रॉस करेंगे तो माइनस जे आएगा, ये आपको पता है। तो रूट थ्री बाई टू और माइनस जे कैप, ठीक है। अच्छा, अब यहाँ minus one by two J और के करेंगे, जे और के करेंगे तो आई आएगा, तो इसमें माइनस साइन आएगा नहीं, हम्म, इस तरह से। तो अब यहाँ देखिए इसका चूंकि हमें टॉर्क का मॉड निकालना है, मैग्नीट्यूड फाइंड करना है, तो आपको मालूम है वेक्टर में पढ़ा होगा, अगर मॉड, मॉड निकालना होता है तो क्या करते हैं, ठीक है। तो इसको हम स्क्वायर करके अंडर रूट कर देते हैं, ये आपको अच्छी तरह पता है, one point eight into ten power minus three और अंडर रूट लगाएंगे, रूट थ्री बाई टू का स्क्वायर करेंगे तो रूट थ्री का थ्री बाई फोर हो जाएगा, माइनस का प्लस हो जाएगा, ये भी माइनस का प्लस हो जाएगा और वन बाई फोर आएगा। अगर इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये वन आएगा, करके देख लीजिएगा, ये वन आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो वैल्यू आएगी ये वही वैल्यू आएगी हमारी वन पॉइंट एट, जो अभी पहले आती रही है one point eight ten power minus two newton metre, यानी कि टॉर्क हमारा वही रहेगा। और लूप हमारी क्लोज है तो इसलिए हमारा टोटल फोर्स जो है नेट फोर्स जीरो रहेगा, ठीक है। ये बात आपको समझ में आ गई होगी। और रह गई बात टॉर्क का डायरेक्शन की, तो देखिए जे और आई का प्रोडक्ट जो आया वो प्लस में आया है। जे और आई का प्रोडक्ट देखिए, जे यहाँ देखिए जे और आई का प्रोडक्ट, अगर जे और आई का प्रोडक्ट प्लस में आ रहा है यानी कि के डायरेक्शन इसमें आ रहा है, आपका पॉजिटिव डायरेक्शन में आ रहा है ना, पॉजिटिव जे और आई का जो है, यहाँ पर जे था और आई है, ठीक है, यहाँ पर पॉजिटिव आ रहा है, तो जे और आई का जो है पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में इसका टॉर्क आएगा, हम्म, तो पॉजिटिव डायरेक्शन में आएगा, ठीक है, पॉजिटिव एक्स एक्स डायरेक्शन। तो यहाँ ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, प्लस है तो कोई समस्या नहीं है, आ ही गया आपका। अच्छा, अब यहाँ पर बात कर लेते हैं दूसरे पार्ट की। वो दूसरा पार्ट है हमारे दूसरे पेजेस में, और ये हमारा है दूसरा पेज, ठीक है। यहाँ बात कर लेते हैं ई वाले पार्ट में। देखिए ई वाले पार्ट में तो मैग्नीट्यूड हमारा वही आएगा, सिर्फ हम बात कर लेते हैं टॉर्क का डायरेक्शन की बात कर लेते हैं। देखिए आई ए क्रॉस बी तो रहेगा ही रहेगा। हम्म? अब एरिया देखिए, ये हमारा यहाँ पर एरिया कैसे पता करेंगे, तो देखिए यही है, ये प्लेन पे रखा हुआ है एक्स और वाई में, तो उंगलियों को ऐसे कर्ल करेंगे, देखिए हमने भी ऐसा कर रखा हुआ है, कर्ल करेंगे तो ये क्या आएगा, ये अंगूठा क्या शो कर रहा है, जेड डायरेक्शन, यानी कि हम मैग्नीट्यूड नहीं लिख रहे हैं, एरिया का आएगा जेड डायरेक्शन में, यानी कि जेड का मतलब हो गया के कैप, और फील्ड भी के कैप में ही है। तो यहाँ देखिए आई सब रखेंगे, लिखे, लिख सकते हैं आई की वैल्यू और एरिया की वैल्यू, फील्ड की वैल्यू, लेकिन जो के और के डायरेक्शन है वो आ गया, वो आ जाएगा जीरो। क्यों? क्योंकि के क्रॉस के जीरो होता है, आई क्रॉस आई जीरो होता है, जे क्रॉस जे जीरो होता है फील्ड में, आपने पढ़ा होगा वेक्टर डायग्राम, वेक्टर में क्लास इलेवेंथ में। सिमिलरली यहाँ भी वही है। अब देखिए ये चूंकि इस डायरेक्शन में है तो पॉजिटिव जेड डायरेक्शन में आया है हमारा एरिया। अब चूंकि ये डायरेक्शन बदल गई करंट की तो ये नेगेटिव जेड डायरेक्शन में आ जाएगा, तो टॉर्क यहाँ क्या बन जाएगा, आई तो होगा ही होगा, ए क्रॉस बी लिखा ही जाएगा, सारी वैल्यूज लिखी जाएंगी। तो शॉर्टकट में मैं बता दे रहा हूँ, एरिया जो है नीचे की तरफ आएगा, है ना, एरिया नीचे की तरफ आएगा, ये minus J direction, minus K direction में आएगा। तो ठीक है, माइनस तो चलो कोई बात नहीं, के तो आया हमारे पास, और फील्ड का है वैल्यू के, तो के क्रॉस के जीरो हो जाएगा, तो सारा जीरो हो जाएगा। तो दोनों ही केस में क्या होगा, टॉर्क हमको जीरो मिलेगा, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं हम लोग अब बात करते हैं बच्चों स्टेबिलिटी की। देखिए, अगर कोई एक आपने पढ़ा होगा क्लास इलेवेंथ में, ये कोन है, क्लास टेंथ में पढ़ा होगा, ये कोन है और कोन को ऐसे ही हम लोगों ने रखा हुआ है, ये जो अर्थ है, अर्थ में कोन रखा हुआ है। अगर इस कोन को थोड़ा सा टिल्ट कर दें और टिल्ट करके छोड़ दें तो ये वापस अपनी पोजीशन में आ जाएगा। इसका मतलब जो टिल्ट हमने किया था तो वो पोजीशन इसकी क्या थी, अनस्टेबल पोजीशन रही थी, क्योंकि जब ये अपनी पोजीशन पे आ जाता है, कोई भी चीज़ अगर उसको डिस्टर्ब करते हैं, थोड़ा सा लिटिल बिट डिस्प्लेस करते हैं और वो अपनी पोजीशन में आ जाए तो उसको हम स्टेबल इक्विलिब्रियम कहेंगे, ठीक है। और कोई भी, जैसे ये कोन है, अब इस कोन को उल्टा कर दीजिए, ठीक है, और ये अगर किसी सहारे से अर्थ पे से टिका हुआ है और इसको थोड़ा सा डिस्टर्ब करिए तो पूरा गिर जाएगा, ये ज़मीन पर आके गिर जाएगा। इसका मतलब ये पोजीशन इसकी कौन सी थी, अनस्टेबल पोजीशन, तो यानी अनस्टेबल इक्विलिब्रियम में था ये। तो स्टेबल इक्विलिब्रियम वो होता है जिसमें आप किसी चीज़ को अगर डिस्टर्ब करते हैं, लिटिल बिट डिस्प्लेस करते हैं और वह अपनी पूरे अपनी पुरानी पोजीशन में आ जाता है तो वो स्टेबल इक्विलिब्रियम में हुआ। अगर वो अपनी पुरानी पोजीशन नहीं आता है तो अनस्टेबल पोजीशन पे हुआ। तो इन दोनों बातों को ध्यान रखिए। इसी तरह चार्ज में भी हम कह सकते हैं, अगर मान लीजिए इलेक्ट्रिक फील्ड है, कहीं पे इलेक्ट्रिक फील्ड है, इलेक्ट्रिक फील्ड होने का मतलब यहाँ प्लस चार्ज है, यहाँ माइनस चार्ज है। अगर मान लीजिए यहाँ पर निगेटिव चार्ज रखा है और ये पॉजिटिव चार्ज रखा है, अगर इसको हम थोड़ा सा ऐसे घुमा दें, निगेटिव चार्ज को ऐसे घुमाकर किसी एंगल पर ले आए, देखिए निगेटिव का मतलब ये होता है, ये अगर ये पॉजिटिव है, इलेक्ट्रिक मैग्नेटिक फील्ड हमारी प्लस से माइनस की तरफ चलती है, निगेटिव प्लस अट्रैक्ट करेगा, प्लस और इधर निगेटिव होगा अट्रैक्ट करेगा। तो जब अगर हम इसको ऐसे थोड़ा सा ऐसे करके ऐसे छोड़ देंगे तो ये फिर से अपनी पोजीशन में आ जाएगा। क्यों? क्योंकि प्लस माइनस वाले को अट्रैक्ट करेगा अपनी तरफ। तो ये वाली पोजीशन क्या हो गई, स्टेबल। अब अगर यहीं पर हम उल्टा काम कर दें, उल्टा काम का मतलब ये हुआ कि अगर मान लीजिए ये पॉजिटिव चार्ज यहाँ हुआ होगा, यहाँ माइनस चार्ज हुआ होगा, अगर हम इसको कर दें प्लस और इसको कर दें माइनस और इसको ऐसे करके हम इस पोजीशन पे ले आएँ, ठीक है, किसी एंगल पर ले आते हैं, तो देखिए प्लस हमेशा प्लस को रिपेल करेगा, माइनस हमेशा माइनस को रिपेल करेगा, ठीक है। अगर हमने इसको छोड़ दिया, ऐसे डिस्प्लेस कर दिया, तो चूंकि प्लस प्लस को रिपल पहले से ही कर रहा था, तो ये जो है क्या होगा, अगर आपने ऐसे रखा इसको और इसको थोड़ा सा टिल्ट कर दिया तो ये प्लस प्लस को रिपल करने की वजह से ये उसको जो है दूसरी पोजीशन में ले आएगा, भगा देगा इसको।
तो ये पोजीशन हमारी कौन सी हो गई, अनस्टेबल पोजीशन। तो ये डिपेंड करता है कि आपने किसी बॉडी को किस तरह रखा हुआ है और वो क्या वापस लौट के आ रही है। ठीक है, अब यहाँ बात कर लेते हैं इन सवालों में हम कैसे देखेंगे स्टेबल। देखिए यहाँ पर याद रखिए, जब भी कभी एरिया और फील्ड के बीच में अगर जीरो एंगल बन रहा है तो वो स्टेबल पोजीशन हो। ठीक है, और अगर हमारा, अ, अनस्टेबल पोजीशन अगर हम चाहते हैं तो वहाँ फील्ड और एरिया के बीच में 180 डिग्री का हमें एंगल बनना चाहिए। जैसे अभी इस वाले क्वेश्चन देखिए, एरिया का क्या है, वेक्टर हमारा नीचे की तरफ है, यानी कि इन, अ, सॉरी इस वाले केस में देखिए, ई वाले में एरिया वेक्टर हमारा क्या है, ऊपर की तरफ है। ठीक है, एरिया हमारा वेक्टर ऊपर की तरफ है, यानी कि के डायरेक्शन में है, और फील्ड भी हमारी के डायरेक्शन में है। तो एरिया और फील्ड दोनों के बीच में एंगल कितना बन रहा है, थीटा बन रहा है जीरो। जब थीटा जीरो बनेगा तो ये कौन सी पोजीशन कहलाएगी हमारी, स्टेबल। ठीक है, क्योंकि अगर इसको हम डिस्टर्ब करते हैं तो ये अपनी पुरानी पोजीशन में वापस स्टोर हो जाएगा। ठीक है, अब बात करते हैं इन केस एफ में। एफ में देखिए आई का नीचे है और फील्ड ऊपर की तरफ डायरेक्शन है, तो इनके बीच में 180 डिग्री यानी थीटा की वैल्यू 180 डिग्री बन रही है। और जब देखिए वही बात आ गई इस वाले केस में, यहाँ थीटा की वैल्यू जीरो है, भाई जो इसका जो है पहले एक तरह से समझिए कि जीरो एंगल बना रहा था, अब आपने क्या डिस्टर्ब किया तो फिर से उसी पोजीशन में आ गया। लेकिन यहाँ पर भी जीरो था एंगल फील्ड के साथ, लेकिन इसको हमने वापस किया तो अपनी पुरानी पोजीशन में आने के लिए उसने 180 डिग्री घुमा दिया अपने आप को। तो इसी तरह से यहाँ पर अगर एरिया हमारा एरिया और फील्ड 180 डिग्री के एंगल पर अगर घूमे हुए हैं तो जब हम इसको टिल्ट करेंगे या थोड़ा डिस्प्लेस करेंगे तो अपनी पुरानी पोजीशन में नहीं आएगा, है ना। It will not store in initial position, तो देयरफॉर यहाँ पर क्या हो जाएगा, अनस्टेबल पोजीशन। तो इस तरह से इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। I hope बच्चों आपको समझ में आया होगा। अगर कहीं कोई प्रॉब्लम है, देखिए हो सकती है प्रॉब्लम, कोई बड़ी बात नहीं है कि हमने जो बोला वो आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। हो सकता है कोई चीज़ न समझ में आई हो तो आप इसको कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ठीक है बच्चों, गुड बाय।